मेरा सिर्फ ये कहना है कि अगर आपको इस तरीके की लॉस रिकवरी करनी है तो 15 दिन टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए, हमारा डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, एक रुपया भी आपसे नहीं लिया जाएगा और आप ज्वाइन करके देखिए आपकी लॉस रिकवरी होगी, जाके ज्वाइन करिएगा। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं, देखिएगा मैंने आपको हमेशा बताया कि जब बड़ा इवेंट होता है तो शुरुआत में जब इवेंट हो रहा होता है तब बाजार उसकी बात नहीं समझ पाता, बाजार को उसकी बात समझने में टाइम लगता है, कभी 5 घंटे का, कभी 10 घंटे का, कभी 16 घंटे का। तो आज आपने देखा, ये मैंने आपको कल बता दिया था कि बाजार गिरेगा, ये मैंने आपको तब भी बता दिया जब मार्केट ओपन भी नहीं हुआ था, नौ बज के नौ आठ मिनट पे मैंने आपको बता दिया कि मार्केट गिरने जा रहा है, जबकि आरबीआई की पॉलिसी भी तब नहीं आई थी, 10 बजे आई है वो। आप हमारा टेलीग्राम चैनल देखिए जाके। तो ये तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन इसके बाद मैंने आपको ये भी बताया है हमेशा कि शॉर्ट कवरिंग अब देखिएगा कैसे वेट कर रही है आपकी, और आरबीआई ने एक्चुअल में क्या कहा आपके लिए अच्छी बातें, और मुझे दो बातें तो इतनी अच्छी लगी हैं जो आगे चल के बैंकों की बहुत बड़ी ग्रोथ करने वाली हैं। बैंकों की balance sheet next to level पहुंच जाएगी आफ्टर this particular देखिएगा न्यूज, और ये देखिएगा एक्सप्लेनेशन शाम को होता है, तभी आपको जब डिफरेंट डिफरेंट इकोनॉमिस्ट और एनालिसिस्ट और आरबीआई खुद देखिएगा चीजों को समझाता है, जनता तक पहुंचाता है कि हम आपके लिए क्या बेहतर करने जा रहे हैं, तब देखिए बैंकों को फायदा होता है, तब बाजार खुश होता है, तब बाजार भागता है। तो यहां पे देखिएगा आरबीआई की एमपीसी मीटिंग आई, तो मैंने आपको पहले बताया था स्टेटमेंट बोलेंगे और आप गेम हो जाएगा। स्टेटमेंट बोलने के बाद गेम हुआ कि नहीं हुआ, वीडियो के नीचे यस कमेंट करके बताइएगा। और आपको बताया भी था यहां पे क्या स्टेटमेंट बोलेंगे, कैसा क्या मोमेंटम आएगा, फॉरेक्स को लेकर कितना कंसर्न है, करेंसी को लेकर कितना कंसर्न है, ये भी बताया था। तो सबसे पहली बात तो ये भी अच्छी बात बोली है, पहले तो डराया, उसके बाद ये कह दिया कि हाँ इन्फ्लेशन क्या रहेगा, अबव आएगा, ये पहले बोला, मार्केट शार्प फॉल। लेकिन उसके बाद धीरे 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 क्या बोला कि ये सब कुछ केवल कुछ दिनों का है, कुछ क्षणों का है। और ये आप भी जानते हो, ये हम भी जानते हैं कि इन्फ्लेशन हमारे क्या सस्टेन नहीं करेगा। तो ये बाजार के लिए सबसे अच्छी बात है। आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो भी है, जो भी है ये शॉर्ट लिव्ड है, यानी कि जल्दी आपको देखिएगा इन्फ्लेशन फिर से लोअर बैंड के आसपास देखने को मिलेगा। ये सबसे बढ़िया बात थी जो उन्होंने इंडिकेट करी। फिर उन्होंने सबसे अच्छी बात की कि इंडिया पूरी तरीके से यूनिकली प्लेस्ड है। ये सबसे अच्छी बात उन्होंने क्यों कही, क्योंकि वो भी फॉरेक्स से पैसा बना रहे हैं, वो भी देखेगा इंटरवेन करके देखेगा फॉरेक्स मार्केट में देखेगा पैसा बना रहे हैं आरबीआई भी, और साथ ही साथ एफआईआईज का रुख सच में इस तरीके का हो गया है कि इंडिया यूनिकली प्लेस्ड हो गया है। इंडिया पे सबकी नजर है कि पैसा बनाना है, मार्केट है, आपकी ऐप है, आपका बिजनेस है, आप कहां बेचोगे? चाइना में नहीं बेच सकते, अब चाइना की खुद की डोमेस्टिक डिमांड नहीं है तो कहां बेचोगे? सबसे हाईएस्ट पॉपुलेटेड कंट्री वो है इंडिया। तो यूनिकली बेस्ड है और इसका मतलब है कि यहां पे अब अच्छा एफ I I investment आने वाला है। और फिर उन्होंने रेट चेंज को लेकर कोई भी बात नहीं करी, उन्होंने कहा कि रेट चेंज बिल्कुल भी नहीं होंगे और अभी हम सोच भी नहीं रहे बढ़ाने के लिए। तो इसके बाद उन्होंने क्या कहा, ये सबसे अच्छी बात है। इसके बाद उन्होंने बैंकों को, रियल एस्टेट को, इंफ्रा को, ब्रिजेस को, सब कुछ यानी कि एकदम उन्होंने एकदम बिल्कुल क्या कह दिया कि एकदम बेहतरीन चीज दे दी है, जिससे बहुत बड़ी देखिएगा बैलेंस शीट एक्सपैंड होने वाली है। किसकी? बैंकों की। तो अगर आप देखेंगे the RBI boost transparency in EMI reset, loan borrower can switch to fix rate regime. तो आप देखिएगा ये अथॉरिटी दे दी है। The RBI said that the new framework will allow borrower यानी कि आपको to switch fix rate from the floating rates. अब ये सबसे बड़ा बेनिफिट है। आपको पता है भर भर के लोग होम लोन लेंगे। अभी क्या हुआ आप बताइएगा वीडियो के नीचे कमेंट करके। अभी तक क्या होता था कि आपने एक लोन लिया होगा, मान लीजिए सात परसेंट पे आपने होम लोन लिया होगा। कब लिया होगा? जब आपका कोविड चल रहा था। कोविड के बाद देखिएगा जो रेट थे बहुत अच्छी सिविल है तो 6.5 तक भी आपको होम लोन मिल गया होगा। तो आपका रेट ये चल रहा था। कोविड में क्या थे, रेट एकदम डाउन थे, रेट कट किए जा रहे थे, लगातार कट किए जा रहे थे, ये आपको पता है। लिक्विडिटी को बूस्टअप किया जा रहा था, सरप्लस डाला जा रहा था। लेकिन जब देखिएगा आरबीआई ने रेट बढ़ाए तो अब आपके यही लोन के इंटरेस्ट रेट नौ नौ परसेंट पे पहुंच गए। यानी कि अब आप उसी लोन पर जो आपने होम लोन 2020 में लिया था उसकी ईएमआई आ रही थी सात परसेंट के इंटरेस्ट के रेट के हिसाब से, लेकिन अब आती है नौ परसेंट के इंटरेस्ट रेट के हिसाब से, जिस कारण से अगर आप 20 साल बाद जो रकम चुकाने वाले थे उसमें बहुत बड़ा बदलाव हो गया, यानी कि 10-5 लाख रुपए बढ़ गए। अब इसके साथ साथ आपकी ईएमआई भी बढ़ गई। तो यहां पे आरबीआई ने एक बहुत अच्छी रिलीफ दे दी है। रिलीफ क्या कह दिया, आपको फ्लोटिंग के साथ जाना ही नहीं है, आप आराम से अलाउ है, और ये आप आराम से इजीली भी कर सकते हो कि आप अपनी ईएमआई को स्विच करके फिक्स इंटरेस्ट रेट पे आ सकते हो कि मैं आज जो दे रहा हूं वो दो साल बाद भी दूंगा, पांच साल बाद भी दूंगा, दस साल बाद भी दूंगा, ये फिक्स है। तो आपका माइंडसेट क्लियर रहेगा। With the rate hike, with the rate down, आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। आपकी ईएमआई सेट रहेगी, आपकी कितना पैसा कटना ये सेट रहेगा, और इससे होम लोन काफी ज्यादा देखिएगा तेजी से उठाए जाएंगे। अब ऑटो लोन पे भी फोकस है, दिवाली आने वाली है, नवरात्र आने वाले हैं, बिग बैंग होने वाला है। आप देख सकते हैं इतनी बढ़िया बात इन्होंने बताई है कि रियल एस्टेट में तो ये बहुत ही अच्छी बात है। तो आप देख सकते हैं ये जो बिग रिलीफ दिया गया है होम लोन बायर को, ये सबसे बड़ा बैंकों के लिए रेवेन्यू जनरेट करेगा। इसके बाद जीडीपी पे भी उनका फोरकास्ट काफ़ी बेहतर है, काफ़ी बड़ा है, जिसका मतलब है कि जब जीडीपी ग्रो करेगी तो बैंक अपने आप आप ग्रो करेंगे। तो ये सारी चीज जो इंफॉर्मेशन है वो बैंकों के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छी है और बैंक अब रिबाउंड करने वाले हैं, जिसमें कि State Bank of India, Bank of Baroda ये बहुत तेजी से करेंगे, कोटक बैंक बहुत गिर चुका है तो इसमें बड़ा रिबाउंड आ सकता है, और एचडीएफसी बैंक तो देखिएगा फर्स्ट लीडर बनेगा। तो इसलिए बैंकों में एक बहुत बड़ा रिबाउंड वेट कर रहा है। Be ready for it. Video अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.